हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे मोमोज़ की रेसिपी। लौकी और सोयाबीन से मोमोज़ हम बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं घर में मोमोज़। एक बार अगर आप इस तरह से loki ke momos बनाएंगे ना तो बार-बार ऐसे ही बनाना चाहेंगे, क्योंकि ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होने के साथ-साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होते हैं। बच्चों से लेकर बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। cook with kkamla में आपका स्वागत है। मोमोज़ बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका आटा लगा लेते हैं। आधा केजी मैदा ले लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे गूंद लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके इसे गूंदना है। बहुत सॉफ्ट सा डो इसका बनाएंगे। बहुत ज़्यादा गीला भी ना हो, बहुत ज़्यादा इसका डो हार्ड भी ना हो, सॉफ्ट होना चाहिए। तो अच्छे से इसे गूंद लेंगे। गूंदने के बाद इसे ढक कर रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए, 15-20 मिनट या आधे घंटे के लिए किसी कपड़े या किसी बर्तन से इसे ढक देंगे। देख सकते हैं इस तरह से सॉफ्ट हमें डो बनाना है। कुछ भी इसमें नहीं डालना है, बस पानी डालकर इसे गूंद लेना है। अब इसे ढक कर रख देंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। मोमोज बनाने के लिए प्याज ले लेना है, 6 से 7 पतला बारीक काट लेंगे। लौकी ले लेंगे, उसे कद्दूकस कर लेंगे धोने के बाद अच्छे से, और थोड़ा सा अदरक को इस तरह से घिस लेंगे। सोयाबीन चूरा ले लेंगे, बॉईल कर कर उसे छान लेंगे इस तरह से, ताकि उसका पानी निकल जाए। सोयाबीन चूरा की जगह आप सोयाबीन चंक्स भी ले सकते हैं, उसे बॉईल कर ले और उसका पानी निकाल कर मिक्सी में ग्राइंड कर ले दरदरा। अब चलते हैं मेन प्रोसेस की ओर। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे, रिफाइंड ऑयल इसमें डालना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसमें डालेंगे अजीनोमोटो। अजीनोमोटो डालने से इसमें थोड़ा सा अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। प्याज डाल देंगे, अदरक घिसा हुआ डाल देंगे, पतला बारीक कटे हुए मिर्चा भी डाल देंगे और लौकी को जो हमने कद्दूकस किया था उसका पानी फिर से निचोड़ लेना है, क्योंकि लौकी में पानी बहुत निकलता है। जब इसको डालें एक बार फिर से हाथों से निचोड़ ले, मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे सोयाबीन चूरा। सोयाबीन चूरा को बॉईल करके हमने छन्नी से छान लिया है, उसका पानी निचोड़ लिया है। पानी बिल्कुल भी ना डालें इसमें, सोयाबीन चूरा को भी निचोड़ लें, मिक्स कर लेंगे। अब इसमें जाएगा नमक। नमक स्वाद के अनुसार डालें, बहुत ज़्यादा नमक ना डालें। मोमोज़ में नमक थोड़ा कम ही डाला जाता है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आमचूर पाउडर खटास के लिए। आप चाहें तो आमचूर पाउडर की जगह विनेगर डाल सकते हैं। 10 से 15 मिनट के लिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ढक कर रखना है और बीच-बीच में इसे चलाते रहना, वरना ये तले पर लग जाएगा।
बीच बीच में इसे चलाते रहें। जब आप इसे ढक कर रखें, गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर इसे ना पकाएं। इसका कच्चापन निकल जाए तब तक इसे हमें पकाना है। इसका कलर चेंज होने तक इसे पकाना है और पकने के बाद ये थोड़ा सा कम हो जाएगा। इसका मसाला मोमोज़ का स्टफिंग कम हो जाता है। आप देख सकते हैं स्टफिंग रेडी हो चुका है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ठंडा हो जाएगा तो हम मोमोज़ बनाना स्टार्ट करेंगे। मैदे को लगभग आधा घंटा हो चुका है और स्टफिंग भी हमारा ठंडा हो चुका है। तब तक हम फटाफट इसकी छोटी-छोटी इस तरह से गोले बना लेने हैं। मैदे के छोटे-छोटे गोले बनाकर इसे इस तरह से पतला बेलना है। बहुत पतला इसे बेलें, मोटा बिल्कुल भी ना रखें। पूरी से भी ज़्यादा इसे पतला बेलना है, तभी जो मोमोज़ है खाने में टेस्टी लगते हैं, वरना मैदे का टेस्ट आने लगता है। तो सबसे पहले छोटे-छोटे गोले बना लें। इसको जल्दी बनाने का तरीका ये है कि इसे गोले बनाकर रख दें, फिर इस तरह से पूरियाँ बना लें पतली-पतली। अब स्टफिंग भरेंगे, जितना इसमें आएगा एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग भरना है और इस तरह से इसका शेप दे देंगे। आप चाहें तो कोई भी शेप आप मोमोज़ के देख सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। मोमोज़ बनाने में टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन जब ये बनकर रेडी होते हैं ना, सच में खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि घर के मोमोज़ कुछ ज़्यादा ही टेस्टी लगते हैं। एक बार इस तरह से आप मोमोज़ बनाएंगे तो मार्केट का मोमोज़ खाना तो भूल ही जाएंगे। तो एक बार ट्राई ज़रूर करें loki ke momos. आप लौकी की जगह और भी चीज़ें इसमें डाल सकते हैं, पनीर के बना सकते हैं, वेज नॉन वेज दोनों मोमोज़ बना सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सारे मोमोज़ बनाकर रेडी कर लिए हैं। जितने मोमोज़ बनते रहेंगे उतना हम इसे स्टीमर में स्टीम कर लेंगे। अब स्टीमर में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देंगे और मैंने पानी गर्म होने के लिए भी रख दिया। पानी गर्म हो चुका है। पानी को पहले बॉईल कर लें। जब भी आप मोमोज़ रखें तो इस तरह से मोमोज़ को रख देंगे ढककर। लो फ्लेम पर इसे 15 से 20 मिनट तक हमें पकाना है, जब तक हम और मोमोज़ तैयार कर लेते हैं। जैसे ही और मोमोज़ बनकर रेडी होंगे उसे भी हम स्टीमर में रख देंगे। तो आप देख सकते हैं दूसरा ट्रे भी मोमोज़ का रेडी हो चुका है, तो इसे भी हम इस तरह से ढककर रख देंगे और बीच में एक दो बार चेक कर लेंगे। तो मोमोज़ ऊपर के मोमोज़ बनकर रेडी हो चुके हैं, क्योंकि ये हमने पहले बनाए थे, मैंने ऊपर रख दिया था स्टीमर के, और ये बाद में बनाए थे। ये देखिए थोड़े से इन्हें पकने में टाइम लगेगा। मोमोज़ पके कि नहीं, इसके लिए हमें क्या करना है, देखना है कि मोमोज़ हमारे ट्रांसपेरेंट हुए कि नहीं। जब ये मोमोज़ ट्रांसपेरेंट हो जाते हैं ना, इस तरह के आप देख सकते हैं, इसका मतलब मोमोज़ हमारे पक चुके हैं। और इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लें और गर्मा-गर्म सर्व करें चटनी के साथ।
दोस्तों, बहुत ही डिलीशियस और सच मानिए बहुत ही मज़ेदार मोमोज़ बनकर रेडी हुए हैं। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को खिलाएं, छुट्टियों में पूरी फैमिली के साथ एंजॉय करें। अगर आपको मेरा मोमोज़ बनाने का तरीका पसंद आए तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मुझे यूट्यूब में देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं और भी मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए। फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.